पेगासस को इसराइल की साइबर सुरक्षा कंपनी एन एसो ने तैयार किया है बंगला देश समेत कई देशों ने पेगासस स्पाइवेयर खरीदा है इसे लेकर पहले भी विवाद हुए हैं मेकसिको से लेकर साओधी अरब की सरकार पर इसके स्तमाल को लेकर सवाल उठाय जा चुके हैं वाटसब के सुआमित वाली कमपनी फेश्बुक समेत कई दूसरी कमपनीों ने इस पर मुकद में दायर किये हैं भारत के बारे में आधिकारिक तोर से ये जानकारी नहीं है कि सरकार ने NSO से Pegasus को खरीदा है या नहीं। हाला कि NSO ने पहले खुद पर लगे सभी आरोपों को खारिस किये हैं। ये कमपनी दावा करती है कि वो इस प्रोग्राम को केवल मानिता प्राप्त सरकारी एजेंसियों को बेचती है और इसका उद्देश आतंकवाद और अपराद के खिलाफ लड़ना है। हालिया रोपों को लेकर भी NSO ने ऐसे दावे किये हैं। सरकारे भी जाहिर तोर पर बताती हैं कि इसे खरीदने के लिए उनका मकसद सुरक्षा और आतंकवाद पर रोक लगाना है। लेकिन कई सरकारों पर पेगासस के मंचाहे इस्तमाल और दुर्पयोग के गंभीर आरूप लगे हैं। आपको बता दे कि पेगासस से एक स्पाइवेयर है जिसे इसराइल साइबर सुरक्षा कंपनी NSO गुरुप टेकनलोजी ने बनाया है। ये एक ऐसा गुरुप प्रोग्राम है जिसे अगर किसी स्मार्ट फॉन में डाल कर दिया जाए तो कोई हैकर उससे स्मार्ट फॉन के माइक्रोफॉन, कैमरा, आडियो और टेक्स्ट, मैसेज, इमेल और लोकेशन तक की जानकारी हासिल कर सकता है।